Hello everyone, I am possible class में आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं हम लोग सोशल साइंस के क्वेश्चन। जैसे कि आप लोग जानते ही हैं कि 31 से लेकर 40 तक के क्वेश्चन तो है जो हैं वो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। आज हम डिस्कस करने वाले हैं 41 से लेकर 50 तक के क्वेश्चन, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता है इसलिए मैंने टेन टेन के क्वेश्चंस की लिस्ट बनानी स्टार्ट की है। ओके, इससे पहले मैं सारे 60 के क्वेश्चंस को एक ही साथ में एक्सप्लेन करती थी, तो ऑलमोस्ट ये जो वीडियो बनता था वो मेरा 50 मिनट का बनता था। ओके, तो जिसके वजह से ना ज़्यादा व्यूज़ आते थे और ना ही ज़्यादा लोग देखते थे, इसलिए मैंने साइज़ जो है छोटी कर दी है। ओके, तो जो ये फर्स्ट टाइम आए हैं वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको वीडियोस जो है वो मिलती रहें। तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग ने 40 तक क्वेश्चन कर लिया था, आज हम करने वाले हैं 41वां क्वेश्चन। चलिए, तो अगर आपको भी आंसर आता है तो कमेंट सेक्शन में बताते रहिएगा, और अगर आपने ये ऑलरेडी पेपर सॉल्व कर लिया है तो आप अपने आप को चेक कीजिए कि आप कहाँ स्टैंड करते हैं, क्या आपको आंसर्स आता है, आता है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। ओके, चलिए, which of the following is not not true of true for minerals, मतलब कि खनिज के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है वो आपको बताना है। ओके, तो जो खनिज होते हैं ना, ये प्राकृतिक रूप से प्राप्त होने वाला पदार्थ है, एकदम सही है। ओके, और इसका एक केमिकल कंपोजिशन भी होता है, रासायनिक संगठन भी होता है इसका, ठीक है। इसके बाद डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के डिफरेंट डिफरेंट जियोग्राफिकल इन्वायरमेंट्स होते हैं, ठीक है। All minerals are non metallic, सभी खनिज जो है आध्यात्मिक होते हैं, आध्यात्मिक हो-, होते हैं। तो कौन सा कथन गलत है वो हमें बताना है। तो सारे जो मिनरल्स है वो नॉन मेटालिक कैसे हो सकते हैं, मेटालिक भी हो सकते हैं एंड नॉन मेटालिक भी हो सकते हैं, राइट। तो ऑप्शन नंबर 4 जो है वो सीधे सीधे गलत है इसके बारे में। चलिए देखते हैं 42। अब जब मैच द फॉलोइंग एग्जाम में आता है ना तो किस तरीके से आपको सॉल्व करना चाहिए। देखिए यहाँ पे A B C D E पांच ऑप्शंस दिए हैं, तो आपको देखना है कि इसमें से कौन सा ऑप्शंस के आंसर्स मुझे आते हैं। ओके, तो मैंने समझ लो मुझे आता है गंगा वैली जो है वो 2500 साल पहले वहाँ पे लोगों ने सिटीज़ बनाना स्टार्ट कर दी थी, ठीक है। इसके बाद मुझे एक और पता है कि जो गारो हिल्स है ना, वहाँ पे जो लोग हैं उन्होंने क्या किया था, एग्रीकल्चर स्टार्ट कर दिया था, ठीक है। तो अर्ली एग्रीकल्चर। अब हमें देखना है कि डी का आंसर थर्ड कहाँ पे दिया है, डी का आंसर थर्ड, थर्ड वाले में दिया है एंड सी का आंसर फिफ्थ कहाँ दिया है, सी का आंसर फिफ्थ कहाँ दिया है, तो ये मिल गया आपको, ये दोनों थर्ड वाले ऑप्शन में दिया है। तो ये सिर्फ दो आंसर पता चलने से आपको आपका पूरा आंसर ही पता चल जाता है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड जो है वो सही है, ठीक है। नर्मदा वैली का आंसर आएगा। नर्मदा वैली के जो लोग थे वो हंटिंग एंड गैदरिंग करते थे। वज्जी जो है ना वो बिहार में एक प्लेस है जो कि अर्ली रिपब्लिक इसका आंसर है। गारो हिल्स में सबसे पहले एग्रीकल्चर होना स्टार्ट किया। ग-, गंगा वैली जो है 2500 साल पहले से ही सिटी वहाँ पे रहना उन्होंने लोगों ने स्टार्ट कर दिया था। इंडस एंड इट्स ट्रिब्यूटरीज, वहाँ उन्होंने क्या किया, द फर्स्ट सिटीज़ जो है ना वो होगा इंडस एंड इट्स ट्रिब्यूटरीज, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने आंसर्स को फाइंड आउट कर सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर थर्ड जो है ना वो इसके बारे में एकदम सही है। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 43 वाला। Below are two statements A and B, ठीक है, ए एंड बी दो स्टेटमेंट दिए हुए हैं। तो context of contemporary, contemporary debates on dates and the periods of the Indian history, तो भारतीय इतिहास के तिथियों और काल के समसामयिक वाद विवादों के संदर्भ में दिए गए हैं। ओके, तो पीरियड्स के लेकर और डेट्स जो है दोनों के बीच में डिबेट्स के बारे में दिया है। तो कौन सा कथन गलत है और कौन सा कथन सही है वो आपको बताना है। ओके, तो चलिए देखते हैं। अब period-, periodization like Muslim, Hindu, Muslim, British is appropriate as a religion of the rulers has been the only important historical change. Only लिख दिया है, देखिए पहले ही बता दिया मैंने, ओनली लिख दिया है यहाँ पे। हिंदू, मुस्लिम, ब्रिटिश जैसी काल विधि उपयुक्त है क्योंकि शासकों का धर्म ही एकमात्र महत्वपूर्ण ऐतिहासिक परिवर्तन रहा है। Okay, it is problematic to assign precise dates and the time spans to historical process that happen over a period of time. तो लंबी समय अवधि में घटित होने वाली ऐतिहासिक प्रक्रियाओं को निश्चित तिथियों और काल विभाजन के अंतर्गत लाना समस्यात्मक होता है। ओके, तो 43 का आंसर क्या होगा वो आपको बताना है। कौन सा कथन सही है और कौन सा कथन गलत है वो आपको बताना है, ठीक है। तो कथन ए जो है वो पूर्ण रूप से गलत है। ओके, क्योंकि मैंने पहले ही बता दिया था कि यहाँ पे आया है ओनली, ठीक है, तो ये आपका नेगेटिव हो जाएगा, राइट। इसके बाद सेकंड जो है, सेकंड जो लिखा है वो सही लिखा है, मीन्स ए कथन जो है वो गलत है और बी कथन जो है वो सही है।
Okay, so option number four is the correct. चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 44 वाला। नीचे दो कथन 19वीं शताब्दी में नई लोकप्रिय भारतीय कला के संदर्भ में है। तो मतलब 19वीं शताब्दी में एक नई भारतीय कला, एक इंडियन पॉपुलर इंडियन आर्ट जो है ना नाइनटीन सेंचुरी में बहुत ज़्यादा फेमस हुआ था, तो वो कौन सा आर्ट है, ठीक है, मतलब सो आर्ट के बारे में कौन सा कथन सही है वो बताना है। कई चित्रों में अपने आसपास के बदलावों का उपहास किया गया है और अंग्रेजी भाषी लोगों के नए शौकों का मजाक बनाया गया है। उसमें इंडियन जो पॉपुलर हमारा इंडियन आर्ट है उसमें, तथा औरतों को घर से बाहर न निकलने की सलाह दी गई है। ठीक है, बी जो है राष्ट्रवादी विचारों को अभिव्यक्त करने और लोगों को ब्रिटिश शासन के खिलाफ उद्वेलित करने के लिए छवियों का इस्तेमाल किया जाता था। ओके, तो कौन सा कथन सही है और कौन सा कथन गलत है वो आपको बताना है। ठीक है, तो अगर देखा जाए ना तो ए और बी जो है दोनों ही सही है, पर ए की सही व्याख्या बी नहीं करता है। मतलब ये जो बी वाला है वो ए की व्याख्या नहीं करता है। कॉमन सेंस की बात है कि यहाँ पे बात हो रही है कि चित्रों के जो आसपास का बदलाव जो होता है उसको उपहास किया जाता है, शासकों का मजाक बनाया जाता है। ओके, औरतों को घर से निकलने की अनुमति नहीं होती है। वहीं दूसरी तरफ अगर हम कथन बी की बात करें तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि राष्ट्रवादी विचारों को अभिव्यक्त करने के और लोगों को ब्रिटिश शासन के खिलाफ उद्वेलित करने के लिए छवियों को इस्तेमाल किया जाता है। सो, इसका आंसर जो है 44 का ए और बी जो है वो दोनों सही है, राइट। 44 का आंसर क्या है, ए और बी जो है वो दोनों सही है और ए की सही व्याख्या बी नहीं करता है। So option number two is the correct. चलिए देखते हैं 45 वाला क्वेश्चन। 45 वाला क्वेश्चन क्या कहना चाहता है। Which of the following may be considered as a primary source for understanding early humans in India. मतलब इंडिया के अर्ली ह्यूमंस को समझने के लिए प्राइमरी सोर्स हमारा क्या है। ओके, कांगड़ा का स्टाइल पेंटिंग, गिरनार का रॉक इंस्क्रिप्शन, या फिर पादम, पादशाहनामा का पेंटिंग, या फिर रॉक पेंटिंग ऑफ मध्य प्रदेश। तो प्राइमरी हमारा सोर्स क्या है अर्ली ह्यूमंस के जानने के लिए, तो rock painting of Madhya Pradesh. Okay, so correct answer is rock painting of Madhya Pradesh. चलिए देखते हैं 46 वाला, children in pre British times were taught. तो मतलब प्री ब्रिटिश टाइम के साथ के टाइम पे बच्चों को क्या सिखाया जाता था। ओके, टाइम्स वर टॉट, कब सिखाया जाता था वो बताना है। ओके, सरकारी स्थानों में सिखाया जाता था, एक निश्चित फीस लेकर सिखाया जाता जाता था, या फिर साल भर फसल की कटाई के समय छोड़कर जब वे खेतों में काम करते थे तब सिखाया जाता था, या वार्षिक परीक्षा के माध्यम से मूल्यांकन के लिए, means throughout the year उनको सिखाया जाता था, बट जब वो हार्वेस्टिंग का काम कर रहे हैं, okay, they work in the, जब वो फील्ड में काम कर रहे हैं तब छोड़कर उन्हें पढ़ाया ही जाता था। सो ऑप्शन नंबर थर्ड जो है इसके लिए है सही है। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 47 वाला, कि 47 वाला क्वेश्चन क्या कहना चाहता है। नीचे दो कथन ए और बी दिया हुआ है। 18 से लेकर उन्नीसवीं उन्नीसवीं शताब्दियों में यूरोप में राष्ट्र राज्य के उदय संदर्भ में है। ओके,
तो कौन सा कथन गलत है और कौन सा कथन सही है वो आपको बताना है। तो फर्स्ट है, 18वीं शताब्दी तक यूरोप के लोग स्वयं को राष्ट्र राज्य के रूप में देखते थे। ओके, और बी जो कथन है वो है,
प्रारंभिक 19वीं शताब्दी में लोगों को यह बोध कराया गया कि प्रत्येक भाषी समुदाय जो है एक अलग राष्ट्र था। ओके, तो कौन सा कथन सही है 18वीं और 19वीं के बारे में, सेंचुरी के बारे में कौन सा कथन गलत और कौन सा कथन सही? तो देखिए एक कथन जो है वो गलत है, सेकंड क्वेश्चन वाला जो है ऑप्शन वो सही है, मतलब ऑप्शन नंबर 4 जो है इसके बारे में सही है। A is wrong but B is correct. चलिए देखते हैं next question B.
B C E stand for, मतलब बी सी ई का फुल फॉर्म क्या होता है? तो बी, बी सी ई का फुल फॉर्म है आपका बिफोर कॉमन एरा। ओके, जो कि सिक्स स्टैंडर्ड की हिस्ट्री का क्वेश्चन है और बहुत ही इजी क्वेश्चन है कि बी सी ई का फुल फॉर्म क्या होता है। ओके,
ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 49 वाला। हम यह आज कैसे जानते हैं कि पुरापाषाण काल में के जो युग है उस युग में भारत में शतुरमुर्ग होते थे? कैसे पता कि भारत में शतुरमुर्ग होते थे? कैसे पता? क्योंकि महाराष्ट्र के पटने में क्या हुआ था, ऑप्शन नंबर बी, महाराष्ट्र के पटने में क्या हुआ था कि एक पटने में पुराना स्थल था जो शतुरमुर्ग के अंडों के अवशेष से मिला हुआ है। ठीक है, तो वो अवशेष से मिला हुआ है, that is in Pune. तो कभी जाइएगा तो देख के आइएगा, उसमें से अंडा लेके भी आइएगा मुझे दिखाने के लिए। चलिए देखते हैं इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन।
हड़प्पा सभ्यता का पतन कैसे हुआ? How did the Harappan civilizations come to an end? तो फर्स्ट ऑप्शन है कि ऐसा लगता है कि शासकों का नियंत्रण समाप्त हो गया। सेकंड, जंगलों का विनाश हो गया। थर्ड, सभ्यता के पूरे क्षेत्र में बाढ़ आ गई। एंड फोर्थ, संभवतः नदियाँ सूख गई थी। तो जो हड़प्पन सिविलाइजेशन है उसका अंत कैसे हुआ?
तो ये आपको बताना है। तो इसका जो सही ऑप्शन है वो है A, B and D. Option number second is the correct.
तो ये वीडियो यहीं पे ख़त्म होता है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो आज के टेन क्वेश्चंस किसको किसको आए अपने नाम भी लिखिए और कितने मार्क्स आपको मिले हैं वो भी लिखिएगा। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much everyone. ऐसा ही अपना सपोर्ट बनाए रखें। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye everyone.